माननीय विधायक जी जो वर्तमान में है, उन्होंने कहा कि हमारे क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत लोग शिक्षित हैं जो बड़े बड़े पदों पर रह रहे हैं। मैं बताना चाहूँगा कि मेरे विधानसभा क्षेत्र में कोई गवर्नमेंट कॉलेज नहीं था, जिस पर मैं तत्कालीन मुख्यमंत्री माननीय अखिलेश यादव जी से अपने क्षेत्र के लिए शिक्षा के क्षेत्र में आश्रम पद्धति विद्यालय 16 करोड़ रुपया लिया करके बनवाने का काम किया। उसी प्रकार केराकत में लड़कियों को पढ़ने के लिए कोई दिक्कत थी उन टाउन एरिया में, वहाँ पर डॉक्टर राम लोहिया महिला महाविद्यालय नॉर्मल स्कूल के मैदान में ले आकर के 12 करोड़ में उसको काम कराने का काम शुरू हुआ, लेकिन अधूरा इसमें पड़ा हुआ है। डॉक्टर राम लोहिया शिक्षा क्षेत्र में महाविद्यालय मुफ्तीगंज में है, जिस पर अधूरा था कार्य, बसपा सरकार में स्वीकृत हुआ था, उस पर चार करोड़ नब्बे लाख रुपया लेकर काम कराने काम किया। उन्होंने पुलों का भी जिक्र किया है। उनको ये नहीं पता है गांगी नदी में हमारे जिला में गांगी नदी भी है जो आजमगढ़ जनपद को जोड़ती है शहर को। उसमें मैंने 3 पुलों का निर्माण कराया, जिसमें एक पेसारा करमौना भवसिंहपुर है, दूसरा एक सतमेसरा गाय घाट है डोभी में, तीसरा डोभी में करनहुआ उचौहा चिल्लूपुरा घाट है, उस पर दो दो करोड़ रुपए की लागत से वो पुल बन के तैयार हुआ है। इसी प्रकार यहाँ पर 2 गांव ऐसे हैं, एक भलेरी टिसवरी गांव है और एक अउगार और टणवा गांव है, जो दोनों को जोड़ने के लिए दो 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 करोड़ में हमने उसको भी बनवाने का काम किया। गोमती नदी में एक बरैछा वीर बरैछा वीर का मंदिर है, जो सारी जनता वहाँ पर पूजा करने आती है। 2006 से 2007 में एक घटना हुई, वहाँ पर 22 लोग नाव से डूब गए, जिसके लिए मैंने मुख्यमंत्री जी से आ, मांगा। उन्होंने जो है कि एक पुल सात करोड़ इक्यावन लाख अट्ठावन हज़ार रुपया में देने काम किया और वन टाइम बन के तैयार हुआ, जिस पर आम जनता आती जाती है और हमारे माननीय वर्तमान विधायक भी उस पर जाते हैं। मैंने जो है कि गोमती नदी में 2 पीपा पुल लगवाया, जनता के आने जाने के लिए, जनता में जनता के बीच में रहने के लिए, जनता का दुख देख करके लगा कि नहीं यहाँ पर जो है कि पीपा पुल लगना आवश्यक है। और पीपा पुल लगेगा तो पुल भी बन के तैयार हुआ, उस पर पुल भी स्वीकृत हुआ नईपुरा में, और इस पर जो है कि पीपा पुल लगवाया नईपुरा से खरचरपुर घाट पर, लेकिन उस पर पुल पुल स्वीकृत हो गया मेरी ही सरकार में। अब इस समय काम शुरू हो गया है। इसी तरीके से एक गांव और पड़ता है गोमती नदी में, सरोज बड़ेबर, जो गोमती नदी जो है सीधे बीचों बीच जो है कि 2 भागों में कर दिया, वहाँ पर जो है कि भीतरी सरोज बड़ेबर भीतरी घाट पर पीपा पुल लगवाया।
बड़ी बड़ी सड़कों का निर्माण करा, जैसे मोड़ैला से लेकर थाना गद्दी में 12 करोड़ रुपया में वो लागत से बना। दूसरा थाना गद्दी से गढ़खड़ा है जो बनारस को जोड़ता है, वहाँ पर जो सड़क खराब थी उसकी चौड़ीकरण ऊंचीकरण मैंने 4 करोड़ 80 लाख में कराया। इसी तरीके से अमहिस केराकत थाना गद्दी केराकत पराऊगंज होते हुए जलालपुर जाती है, वो, वो जो है स्टेट रोड उसको 57 करोड़ रुपये की लागत से बन बनी है। इसी प्रकार त्वरित, त्वरित आर्थिक विकास योजना के अंतर्गत मैंने काफ़ी रोड, बीसों रोड मैंने जो त्वरित आर्थिक विकास योजना के तहत सिंचाई, सिंचाई मद से माध्यम से, गन्ना के मद से और मंडी के मद से तमाम सड़कों का जाल मैंने बिछवाया अपने विधानसभा केराकत में। टाउन एरिया में पानी पीने की बड़ी दिक्कत होती थी, उस टाउन एरिया के अंतर्गत मैंने एक ट्यूबवेल लगवाया और वह ट्यूबवेल से आज पूरी केराकत की जनता उससे पानी पीती है और सुखी रहती है। केराकत की जनता के लिए मैंने किसी जात, किसी जात, किसी पार्टी, किसी धर्म को मैंने नहीं पूछा। मैंने गंभीर बीमारी, बीमारी के लिए इलाज हेतु माननीय मुख्यमंत्री राहत कोष से मैंने 4 करोड़ 36 लाख रुपया ले आकर के उनको इलाज कराने का काम किया और बचाने का काम किया मेरी सरकार ने। इसी प्रकार जो है आपसे ये भी बताना चाहूँगा कि ये केराकत में एक डोभी ब्लॉक पड़ता है। डोभी ब्लॉक के अंतर्गत भूलंडी गांव है, वहाँ पर 33 बिज, बिजली के क्षेत्र में तैंतीस बटा ग्यारह के वी ए का विद्युत सब स्टेशन मेरी सरकार ने लगवाने का काम किया, ज़मीन एक्वायर करके। इसी प्रकार जो है कि केराकत में टाउन एरिया और ग्रामीण एक ही फीटर था और बारी बारी से मिलता था, उसको मैंने अलग अलग फीटर जो है कि ट्रांसफार्मर लगा करके टाउन एरिया का अलग और ग्रामीण का अलग कराने का काम किया। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे पेसारा क्षेत्र में एक पेसारा राजवाहर नहर है, शारदा खास 36, विश्व बैंक परियोजना के तहत वो संगठन 23 में चला गया था आजमगढ़। उस जबकि विश्व बैंक की परियोजना समाप्त हो गई थी, उसको मैंने वापस ले आकर के यहाँ पर कार्यालय यहाँ ले आए वापस, यहाँ पर एक्सीएन और यही जेई सब यहाँ बैठते हैं और, और त्वरित काम होता है। मैंने आ, सरकार की योजना थी कि कब्रिस्तान की बाउंड्री क्षेत्र में और प्लस जो है कि हिंदुओं के लिए शवदाह गृह तमाम अपने क्षेत्रों में, जैसे सिहौली घाट पर लगवाया, कस्बा में लगवाया और पसेवा बेलवा आदि जगहों पर जो है कि नदी, गोमती नदी के किनारे श्मशान घाट बनवाया गया। मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि तत्कालीन माननीय मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने पूरे उत्तर प्रदेश के 75 जिलों में बड़ा से बड़ा कार्य किया, जो आपको देखने में जो उनका लोग कहते हैं कि उनका काम बोलता है। काम इसलिए बोलता है कि यूपी में आज बता दें कि तमाम अपराध होते थे, उसके लिए यूपी 100 उन्होंने विश्व विश्व में सबसे पहला प्रदेश हमारा उत्तर प्रदेश में यूपी हंड्रेड उन्होंने ला करके अपराध को कम करने का काम किया। 108, 102 एम्बुलेंस उन्होंने जनता के सुविधा के लिए कराया। मेडिकल कॉलेज, विश्वविद्यालय, महाविद्यालय, तमाम शिक्षा के क्षेत्रों में काम कराया। गरीब किसान के बेटों के पढ़ने के लिए लैपटॉप 18 लाख देने का काम किया। उन्होंने कन्या विद्याधन देने का काम किया। उन्होंने कर्जा माफ़ करने का काम किया। पचास हज़ार रुपया जो कर्जा था उसको उन्होंने सोलह सोलह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपया उन्होंने कर्जा माफ़ किया। गरीब के, गरीब परिवार के लिए लोहिया आवास बनवाया। समाजवादी पेंशन महिलाओं को देने का काम किया। तमाम ऐसे बड़े बड़े काम उन्होंने किया। जबकि वर्तमान सरकार चाहे केंद्र की हो चाहे स्टेट की हो, वो, वो कुछ जनता से कोई मतलब नहीं है। जनता आम सड़क पर मर रही है, रो रही है, वो सब ठगने काम किए हैं। मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग झूठ से शुरू करते हैं और झूठ से समाप्त करते हैं। जिसे, जिस तरीके से एक मदारी का कार्य होता है, डमरू बजाकर आम गरीब लोगों को चकमा देकर ठग लेता है, ठीक उसी प्रकार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का है। मैं आप लोगों से और कुछ नहीं कहते हुए, आप लोग सब देख रहे हैं कि क्या स्थिति है साढ़े तीन साल में। साढ़े तीन साल में एक काम हमारा विधानसभा केराकत का कोई बड़ा काम बता दे कि मैंने ये जो है कि हमने दस करोड़ का काम किया है। और कुछ पूछा कि केंद्र सरकार जब 2014 के पहले माननीय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब कहते थे कि पेट्रोल डीजल का दाम जो है जो बढ़ रहा है प्रति दिन प्रति महीना, उस पर जो है कि आज मोदी जी कुछ बोल रहे हैं, प्रतिदिन डीजल का दाम बढ़ रहा है, पेट्रोल के डीजल का महंगाई बढ़ रही है, गरीब जनता को जो है कि रोल पड़ रहा है। ये महंगाई बेरों बढ़ रही है, चाहे खाद्य सामग्री हो, चाहे डीजल हो, चाहे पेट्रोल हो, चाहे आम कोई भी है, सब चरम सीमा पर है महंगाई। इनसे महंगाई से कोई लेना देना नहीं है, न महंगाई पर कुछ बोलते हैं लोग।